Hey guys, welcome back my channel. मैं हूं दीपिका। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूं कि अगर हमारे स्किन के लिए एसपीएफ sunscreen बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है तो हम कंफ्यूज भी होते हैं कई बार। कई बार ऐसे होते हैं कि जो भी क्लाइंट्स आते हैं मेरे पास भी लेने के लिए या फिर आप बाहर जाते हो, सबकी सेम प्रॉब्लम है। अगर आप लोगों को एसपीएफ चाहिए, sunscreen चाहिए तो आप बाय करने जाते हो। सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि गर्मियां आ गई है और हमारे स्किन को बहुत ही ज़्यादा डैमेज करती है। सूरज की किरणें हमारे स्किन को बहुत ज़्यादा डैमेज करती है, बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाती है। तो समर सीजन में सबसे ज़्यादा हमारे स्किन को प्रोटेक्ट करती है वो है sunscreen. तो sunscreen के बारे में आज हम बात करेंगे कि sunscreen हमें क्यों लगाना चाहिए और कौन-कौन से एसपीएफ वाले ज़्यादा बेटर रहेगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, जैसे कि आप लोगों को मेरे चैनल में पता है तीन तरह की वीडियोस आते हैं, पार्लर से रिलेटेड, कॉस्मेटिक से रिलेटेड, होम रेमेडीज से रिलेटेड। तो आज मैं कॉस्मेटिक से रिलेटेड ही आप लोगों को वीडियोस दे रही हूँ कि अगर आप sunscreen चूज़ करते हो, अगर आप लोगों को sunscreen लेना है तो आप कहीं भी जाते हो मार्केट में लेने या फिर आप ऑनलाइन बाय करते हो, तो sunscreen लेने में क्या आप लोगों को कन्फ्यूजन होती है? ये क्वेश्चन है मेरे पास कि sunscreen कौन सी लेनी चाहिए। जैसे sunscreen का एसपीएफ फिफ्टीन भी आता है, थर्टीन भी आता है, फोर्टी भी आता है, फिफ्टी भी आता है, तो इनमें से कौन सा सबसे अच्छा रहेगा? देखिए, सबसे पहली बात कि जब भी किसी चीज़ का नंबर बढ़ता है तो वो उतना ही ज़्यादा अच्छा होता है। जब भी हम अपने स्किन को धूप की किरणों से बचाने के लिए हम अपने स्किन पे sunscreen लगाते हैं, जब भी हम बाहर जाते हैं तो सबसे पहले नंबर में हम sunscreen लगाते हैं। और इस गर्मी तो आप लोग कभी भी स्किप मत करना sunscreen. मैंने कभी भी विंटर में विंटर में भी नहीं बोला है मैंने कि विंटर में भी आपको sunscreen को स्किप कर देना चाहिए। विंटर हो समर हो, sunscreen को कभी भी स्किप नहीं करना चाहिए, क्योंकि गर्मियों में भी सर्दियों में भी धूप की किरणें ही हमारे स्किन को बहुत ज़्यादा डैमेज करती है और उससे हमें बचने के लिए sunscreen लगाना पड़ता है जिसकी एसपीएफ ज़्यादा हो। अब जैसे हम कम एसपीएफ लेते हैं, कम एसपीएफ वाला हमारे स्किन को कम प्रोटेक्ट करती है, लेकिन जैसे जैसे नंबर बढ़ता है उतना ही ज़्यादा हमारे स्किन को प्रोटेक्ट मिलती है। कई बार ऐसा भी होता है कि एस पी एफ फिफ्टीन का जो प्राइस होता है वो कम होता है, फिर थर्टी आता है उसमें थोड़ा सा बढ़ जाता है, उसके बाद फिफ्टी आता है तो उसमें थोड़ा और बढ़ जाता है। तो कई बार बजट के अकॉर्डिंग भी लोग ले लेते हैं कि चलो फिफ्टीन ले लेते हैं उसमें इतना बजट है, और अगर फिफ्टी लेते हैं तो उसमें इतना बजट है, आखिर है तो एस पी एफ ही ना, ऐसे लोग सोचते हैं। तो मैं यहाँ पे बता दूं कि एस पी एफ आप जितना ज़्यादा लोगे वो उतना ही अच्छा रहेगा, आपके स्किन को उतना ही प्रोटेक्ट करेगा। आप अगर एस पी एफ क्रीम में आपके ऐड हैं थोड़ा, जैसे फिफ्टीन ऐड है, S P F fifteen add है, S P F thirteen add है, तो चलो कोई बात नहीं, क्योंकि उससे अच्छा क्रीम भी है और उसमें थोड़ा सा एस पी एफ दिया जा रहा है तो कोई बात नहीं। लेकिन अगर आप अलग से sunscreen ले रहे हो, अलग से एस पी एफ ले रहे हो, तो हमेशा आप एस पी एफ ज़्यादा वाला सिलेक्ट करो कि वो हमारे स्किन को ज़्यादा प्रोटेक्ट करेगा। हमारे जो जैसे कहते हैं एस पी एफ फिफ्टीन लोगे, थर्टीन लोगे तो उनको ninety seven percent, ninety six percent, ninety eight percent protect मिलती है, हमारे स्किन को धूप की किरणों से बचाती है। लेकिन लेकिन जैसे ही एस पी एफ का नंबर बढ़ जाता है, जैसे कि एस पी एफ फिफ्टी लेते हैं तो हमारे स्किन ज़्यादा प्रोटेक्ट रहती है और सूर्य की किरणें किसी भी तरह से हमारे स्किन को हार्म ज़्यादा नहीं पहुंचा सकती है। लेकिन अगर हम कम वाला एस पी एफ लेते हैं तो वो हमारे स्किन को ज़्यादा डैमेज करती है और एस पी एफ फिफ्टी लेते हैं तो हमारे स्किन को कम से कम हार्म पहुंचाती है। ओके, तो ये थी एस पी एफ का डिफरेंस। जैसे बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि कौन सा एस पी एफ लेना चाहिए गर्मी के सीज़न में और विंटर के सीज़न में। मैं दोनों ही आप लोगों को बता देती हूँ कि कभी विंटर में भी आपको लेना हो तो हमेशा एस पी एफ ज़्यादा वाला सिलेक्ट करना है, क्योंकि वो हमारे स्किन को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करती है। एस पी एफ फिफ्टी हमारे स्किन को किसी भी तरह का कोई भी हार्म नहीं पहुँचाता है। जैसे कि आप सभी को पता है कि अगर हमारे स्किन को सूर्य की किरणें की वजह से हमारे स्किन डैमेज होना स्टार्ट हो गई तो वो धीरे धीरे क्या होता है वो आप सभी को पता है, मैंने वीडियोस में बताए हैं, नहीं देखा है तो मेरे चैनल पे जाके देख लीजिए। जो नए व्यूवर्स हैं उन लोगों के लिए बता दूं कि अगर ज़रा सा भी डार्कनेस फैल गया, हमारे स्किन पे डार्कनेस हो गई, वो धीरे धीरे फैलने लग जाती है, बढ़ जाती है और फिर वो हमारे स्किन पे पिगमेंटेशन और मलाजमा में चेंज हो जाता है। तो जो हमारे स्किन में प्रॉब्लम बाद में आएगा वो हम स्टार्ट ही नहीं होने देंगे। हमें एस पी एफ की फिफ्टी ज़रूर लेनी है। एस पी एफ की जो फिफ्टीन है, थर्टीन है, वो भी आप ले सकते हो, लेकिन आप एस पी एफ फिफ्टी लोगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ऐसे ये थी sunscreen के डिफरेंस की एस पी एफ थर्टीन और फिफ्टीन और फिफ्टी में क्या डिफरेंस है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो समझ में आई होगी और आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। तो आज के लिए इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ ही बेल आइकन घंटी को प्रेस करके जाना ताकि मेरे द्वारा बनाई गई वीडियो सबसे पहले आपको मिले। आज के लिए इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।